को अपने फोन में मान लो आप डायरेक्ट ओपन करिएगा गूगल। गूगल ओपन करने के बाद आपको टाइप करना है यहां पर S S C dot nic dot in. इस पर खोलने के बाद आप ऊपर वाला यानी ये वाला ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो ओपन कर लीजिएगा। जैसे ही ये ओपन होगा आप आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर और यहां पर आप सभी देख पा रहे होंगे और क्या लिखा है यहां पर, uploading of marks of paper to higher secondary level. ये नहीं आपको देखना है, आपको डायरेक्ट जाना है ऊपर में admit card वाले सेक्शन में, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर आप आते हो यहां पर आपको दिखाई दे देगा अलग-अलग जोन। साइड में आप जिस जोन से हैं आपको उस पर क्लिक करना है। अगर मैं पहले वाले पर क्लिक करूं, इस पर अभी आपका application status जो है वो जारी नहीं किया गया है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हर एक जगह अपडेट किया जा रहा है। मैं आपको दिखाने वाला हूं। अगर इस पर आप आओगे ईस्टर्न रीजन पर तो आपको साइड में देखो यहां पर दिया गया है download admit card, इस पर आप क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आप देखोगे यहां पर, यहां पर अभी जो है वो जारी, जारी नहीं किया गया है। यहां पर दिखा रहा है know your status and download e admit card, CGL का ही दिखा रहा है, नीचे आपका एसआई दिल्ली पुलिस का, तो यहां पर आपका अपडेट नहीं किया गया है। लेकिन मैं अगर जाता हूं साउथ रीजन पर, उसके नीचे नॉर्थ ईस्ट रीजन पर, तो बहुत जगह जो है वो अपडेट कर दिया गया है। देखो नॉर्थ ईस्ट रीजन पर अगर नीचे आते हैं तो यहां पर देखेंगे status for combined higher secondary, higher secondary यहां पर अपडेट कर दिया गया है। तो यहां पर क्लिक कर कर आप सभी अपना चेक कर सकते हो, अपना यहां पर registration ID, date of birth और अपना admit card और स्टेटस जो है वो देख सकते हैं। सेम उसी तरह अगर बात किया जाए यहां पर जारी कर दिया गया है, यहां पर देख लीजिए combined higher secondary ten plus two level examination know your, know your application status, तो यहां पर भी आप क्लिक कर कर चेक कर सकते हैं। तो फेक मत बोलिएगा, आप जिस जोन से हैं आहिस्ता आहिस्ता अपडेट किया जा रहा है। तो आप देख सकते हो जैसे मैंने आपको दिखाया दो खोलकर north east region, southern region, Aahista Aahista सब जगह जो है वो आपका अपडेट कर दिया जाएगा। पसंद लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिए।